बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to our daily market review video. एक और नेगेटिव सेशन मार्केट के लिए आज के दिन रहा और काफ़ी पैनिक सेलिंग आज हमने ऑब्जर्व की है। इंडेक्स ने 2371 पॉइंट लूज किए और 62,833 के लेवल पे क्लोजिंग दी है। व्यूअर्स, पिछले दो trading सेशंस में इंडेक्स तकरीबन 3000 पॉइंट्स लूज कर चुका है। जुम्मे वाले दिन सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इलेक्शन का शेड्यूल अनाउंस हुआ था और ये आपके सामने एक ट्वीट भी हम डिस्प्ले कर रहे हैं। में थोड़ी सी रीजंस एक्सप्लेन की जा रही हैं कि क्यों मार्केट जो हैं वो गिरावट का शिकार हैं। तो बेसिकली ये एक सेंटीमेंट इशू है और इलेक्शन में लोगों का यही एक तासुर दिया जा रहा है कि पीडीएम जैसी हुकूमत अगर दोबारा आई उससे मईशत का काफ़ी नुकसान हो सकता है। की परसेप्शन पे मार्केट्स को गिराया जा रहा है। तो जिस तरीके से मार्केट को एक परसेप्शन की पे चढ़ाया गया था, तरीके से मार्केट्स पैनिक भी क्रिएट किया जा रहा है। तो यही मसला होता है जब आपका इंडेक्स बहुत ज़्यादा सेंटीमेंट बेस पे trading करता है। तो व्यूअर्स, आज के trading सेशन में हमारे दो तीन अलर्ट्स क्लाइंट्स के साथ शेयर हुए और सबसे पहले हमने अपने क्लाइंट्स को थ्रू ए वॉइस नोट बताया कि 62,400 से लेके 1,400 की जो रेंज है ये मार्केट के लिए सपोर्ट एरिया है और यही एक्सपेक्टेड है कि इन लेवल से मार्केट जो है वो बाउंस बैक कर सकती है, एक मार्केट में शार्प पुल बैक आ सकता है। तो अकॉर्डिंगली हमने देखा आज तकरीबन 62,308 का लो लेवल बना, लेकिन वहाँ से मार्केट पे पुल बैक आया और मार्केट ने बाद 62,149 पॉइंट्स का लेवल टच किया। तो इसमें तकरीबन 700-800 पॉइंट्स का मार्केट में एक शार्प पुल बैक हमें नजर आया। इसमें हमने अपने क्लाइंट्स को सजेस्ट किया था कि आपने एनर्जी स्टॉक्स पे फोकस करना है, ख़ासतौर पे ओ एल और इसके अलावा P S O, S N G P, S S G C और हबको के शेयर। इसके अलावा UNITY और PTCL हमारी रिकमेंड में शामिल था। इन शेयर से रिलेटेड एक स्पेशल एनालिसिस भी इस वीडियो में आपके साथ आगे चल के शेयर करेंगे। तो व्यूअर्स, बेसिकली आज के दिन हमारा जो ऑब्जेक्टिव था वो यही रहा कि क्लाइंट्स को डिप्स पे बाइंग की जाए और आज जो थोड़ा सा शार्प पुल बैक आया है उस पर क्लाइंट्स ने स्लाइट एक रिकवरी मोड देखा और उसमें एक माइनर सा क्लाइंट को गेन भी हुआ है। For the coming sessions viewers, अगर हम देखें तो मार्केट के लिए मेजर सपोर्ट एरिया 1400 से लेके 61,400 तक का है और यहाँ से एक बाउंस बैक एक्सपेक्टेड है मार्केट्स में, क्योंकि एज सच मार्केट में कोई फंडामेंटली या इकोनॉमिक साइड पे कोई बड़ी नेगेटिव।
है, सिर्फ इलेक्शंस और पॉलिटिकल सिनेरियो की वजह से मार्केट में एक फियर फैक्टर आया हुआ। यहाँ से मार्केट में एक स्लाइट पुल बैक आ सकता है। इसमें व्यूअर्स आपने एक चीज़ को मद्देनज़र रखना है, यहाँ पे आपने हमारी एडवाइस को बड़े ध्यान से सुनना है कि आपने जो पेनी स्टॉक्स हैं उसमें बिल्कुल trading करनी, सेकंड ईयर स्टॉक्स या पेनी स्टॉक्स में बिल्कुल trading एक्टिविटी करनी है। अगर आपने इस मार्केट में ओपन पोजीशंस लेनी भी हैं ब्लू चिप स्टॉक्स में, एनर्जी स्टॉक्स, बैंकिंग स्टॉक्स, ये जो भी मैंने आपके साथ वीडियो के शुरू में स्टॉक्स नाम लेके भी डिस्कस किए हैं, इन शेयर्स में आप अपनी पोजीशंस को बना सकते हैं। इसी तरीके से सीमेंट सेक्टर मैं ओमिट कर गया, इसमें डीजी खान सीमेंट और अटक सीमेंट, ये दो शेयर्स हैं जिनका प्राइस एक्शन में नज़र आ रहा है। तो आपने ब्लू चिप्स पे फोकस करना है, अर्निंग वाले स्टॉक्स पे फोकस करना है। एनर्जी सेक्टर्स इसलिए आपको रिकमेंड कर रहे हैं, इसमें सर्कुलर डेट का मेजर फैक्टर है, आई रिफॉर्म्स का ये मेजर पार्ट है। तो अगर किसी वजह से मार्केट खुदा ना खास्ता सिक्सटी थाउजेंड से अगर नीचे के लेवल्स पे भी चली गई तो जब मार्केट में रिकवरी आएगी तो ये शेयर्स बहुत जल्दी अपने लेवल्स पे रिकवर कर देंगे। तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी शेयर्स में काफ़ी ज़्यादा। अगर हम पोर्टफोलियो investment का व्यूअर्स एनालिसिस, तो आज हमें इंडिविजुअल्स और म्यूचुअल फंड्स की तरफ से काफ़ी पैनिक सेलिंग नजर आई है। अगर हम इंडिविजुअल्स की साइड पे देखें तो तकरीबन 6.6 मिलियन यूएस डॉलर्स की इन्होंने सेल, जैसे म्यूचुअल फंड्स ने 4 मिलियन यूएस डॉलर आज के दिन सेल की। तो म्यूचुअल फंड्स में ऑब्वियसली ईयर एंड का फैक्टर है और इंडिविजुअल्स जो है मार्केट में एक फियर फैक्टर क्रिएट हुआ, वजह से इंडिविजुअल्स में पैनिक सी सिचुएशन क्रिएट हुई और उन्होंने आज एक पैनिक सेलिंग की है। वेयर एज अगर हम बायर साइड पे देखें तो कंपनीज, बैंक्स और इंश्योरेंस कंपनीज जो है वो आज बाइंग साइड पे रहे हैं। अगर हम फॉरेन investment पोर्टफोलियो व्यूअर्स देखें उसमें मार्केट के लिए अच्छी खबर यह है कि फॉरेनर्स मार्केट में एक्टिव हैं। आज भी उन्होंने बाइंग की है। अच्छा लेवल है 4.79 मिलियन डॉलर्स का और इसमें जो मेजर बाइंग इनकी वो power distribution, cement, oil and gas exploration और फर्टिलाइजर सेक्टर में इन्होंने बाइंग। अच्छा, अब व्यूअर्स कुछ आपके साथ अपना एनालिसिस शेयर करेंगे और आज की इस वीडियो में हमारा स्पेशल एनालिसिस होगा ऑयल एंड गैस सेक्टर के बारे में। तो व्यूअर्स बेसिकली दो तीन डेवलपमेंट्स, नंबर वन जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई में सर्कुलर डेट से रिलेटेड जो गैस प्राइसेस बढ़ी हैं उस वजह से इस पूरे सेक्टर को जो है बहुत फ़ायदा हुआ है और इसकी जो जो अर्निंग्स पहले होती थी डेट में फंस रही थी, अब वो काफ़ी हद तक इन अर्निंग्स वो फ्री अप हुई हैं। इसके अलावा व्यूअर्स आईएमएफ का रिफॉर्म्स की एक काफ़ी ज़्यादा जो है इस पर स्ट्रेस किया हुआ है इसने, ना सिर्फ इस जो करंट एसपी है, आइंदा आने वाले प्रोग्राम में भी सेक्टर पे काफ़ी हैवी फोकस है और इस सेक्टर की परफॉर्मेंस आइंदा आने वाले दिनों में होगी और इसकी तमाम कंपनीज की प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो बढ़ेगी। इसमें एक दूसरी डेवलपमेंट व्यूअर्स सर्कुलर डेट के अलावा ये हो रही है कि इसकी कंपनीज हैं जिनकी प्राइवेटाइजेशन की बात हो रही है, उससे भी उन कंपनीज में पॉजिटिव एक्शन आएगा और उसके साथ साथ रेगुलेशन की बात हो रही है जिसमें अभी एज you are aware कि ओगरा जो है वो प्राइसेस रिकमेंड करता है टू द गवर्नमेंट और वो चालीस दिन में इफेक्चुएट होती है, लेकिन समटाइम्स गवर्नमेंट इस प्राइस इंक्रीज को इम्प्लीमेंट नहीं भी करती। तो अब एक ऑर्डिनेंस की बात हो रही है जिसमें ओगरा जो है वो फुली एम्पावर हो जाएगा और जो भी वो प्राइसेस को स्टिपुलेट करेगा वो एक टाइम खुद वो प्राइसेस इफेक्चुएट हो जाएंगी, रोल नहीं रहेगा। इसमें थोड़ा सा एक फैक्टर ये भी आ रहा है व्यूअर्स के जो इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस गिर रही हैं तो उसकी वजह से थोड़ा सा फियर है कि जी इस सेक्टर की शायद अर्निंग्स कम हो, लेकिन आपने ये जहन में रखनी है कि इन जो एक्शन जो ऑयल ये निकालते हैं की प्राइसेस डॉलर डिनोमिनेटेड, तो थोड़ा सा जो इंटरनेशनल क्रूड ऑयल की प्राइसेस कम भी होती है तो ये चीज़ डॉलर डिनोमिनेटेड प्राइस की वजह से ऑफसेट हो जाती है। इसके अलावा अब क्योंकि ऑयल सेक्टर की सारी कंपनीज की अर्निंग्स बेहतर होंगी, वो ज़्यादा एक्सप्लोरेशन एक्टिविटी जाएंगी और इन एक्सप्लोरेशन एक्टिविटीज़ से न्यू रिजर्व्स मिलेंगे और इससे ऑब्वियसली का जो है फाइनेंशियल पोजीशन और प्रॉफिटेबिलिटी काफ़ी बेहतर होगी। तो ऑयल एक्सप्लोरेशन कंपनीज में जो हमारी जो मेजर recommendation है व्यूअर्स वो पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड है। इसके अलावा हमारी recommendation OGDC भी है, उसमें आप एक हमारी स्पेशल एनालिसिस जो है वो आप उसमें रेफ़र कर सकते हैं, लेकिन आज हम फोकस करेंगे पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड पे। तो व्यूअर्स इसमें जो सर्कुलर डेट का इशू था, इसके जो रिसीवेबल्स थे एक सौ साठ रुपये पर शेयर के लेवल पे आ चुके थे। काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियली इस कंपनी की जो परफॉर्मेंस है वो ख़राब हो चुकी थी। तो व्यूअर्स इस एक्सपोजर में अभी क्योंकि जो गैस प्राइसेस बढ़ी हैं उसकी वजह से अब इसकी सर्कुलर डेट की एक्सपेक्टेशन जो है वो रुक चुकी है और बेसिकली जितनी ये अब अर्निंग्स आएंगी इसके कैश में कन्वर्ट होंगी तो कंपनी के पास सरप्लस कैश होगा, जिससे ना सिर्फ वो वर्किंग कैपिटल की अच्छी तरीके से मैनेजमेंट कर सकते हैं बल्कि एक्सप्लोरेशन एक्टिविटीज़ में भी इसको लेके जा सकते हैं। तो देयरफॉर आइंदा आने वाले टाइम्स में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं और एक और मेजर डेवलपमेंट ये भी है कि ये जो एग्जिस्टिंग सर्कुलर डेट है इससे रिलेटेड भी अगर कोई गवर्नमेंट का प्लान आया जो कि आईएमएफ की कंडीशन है कि इसको भी सेटल करें, तो इससे ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा प्राइस एक्शन इसमें आएगा। इसके अलावा रेकोडेक में भी इसका 8.33% का स्टेक है और ये फोर टू सिक्स ईयर्स में प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा। थोड़ा सा लॉन्ग टर्म है लेकिन इससे इस कंपनी की ग्रोथ में काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट आएगा। इसके साथ साथ viewers Abu Dhabi offshore block five में इनकी एक्सप्लोरेशन एक्टिविटी चल रही है, वहाँ पे अगर कोई बड़ी एक्सप्लोरेशन इससे भी इस वैल्यूएशन पे बड़ा इम्पैक्ट आएगा। इसके अलावा जनवरी में बारह से गैस प्राइसेस जो हैं वो इंक्रीज़ हो रही हैं, तो इस ऑब्वियसली PPL को बहुत फ़ायदा होना चाहिए। और इसके साथ साथ ये आपके साथ एक स्नैपशॉट भी शेयर कर रहे हैं, ये काफ़ी आप विजिबल नज़र आ रहा है कि इसकी जो अभी भी करंट प्राइस है वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लेवल्स पे है। अगर मार्केट वेरिएशन थोड़ा सा नीचे भी आया तो ये बहुत जल्दी रिकवर करंट लेवल से कर जाएगा। तो viewers with regard to gas price increase, SSGC और एसएनजी इसमें भी आपने ख़ास नज़र रखनी है। इन शेयर्स में भी आने वाले दिनों में अच्छा प्राइस एक्शन आ सकता है। इसके अलावा व्यूअर्स PSO ये भी हमारी एक रिकमेंडेड शेयर है और इसमें basically once again circular debt, circular debt कम होने की वजह से, सर्कुलर डेट हाल्ट होने की वजह से PSO को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। और बेसिकली इसका जो एलएनजी कंपोनेंट था व्यूअर्स, उसमें इसको काफ़ी ज़्यादा लॉस आ रहा था। जो गैस कंपनीज़ हैं वहाँ पे इसके काफ़ी ज़्यादा रिसीवेबल खड़े थे, इसकी कैश काफ़ी स्टक अप हो रही थी। तो अब इसमें जो सर्कुलर डेट की एक्युमुलेशन रुकी है तो इसके कैश फ्लोज काफ़ी ज़्यादा फ्री हो रहे हैं। इसमें ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी है, इसमें वर्टिकल इंटीग्रेशन है, मतलब कुछ डिफरेंट प्रोजेक्ट के साथ इसकी ऐसी अरेंजमेंट्स हैं जिसको एक कंपैरेटिव एडवांटेज है। अलावा इसकी रिफाइनिंग कैपेसिटी जो है पाकिस्तान रिफाइनरी लिमिटेड, उसमें लैंडमार्क एग्रीमेंट्स हुए हैं। पीआरएल का जो अल्टीमेट बेनिफिट होगा वो भी PSO में ट्रांसफ़र होगा। तो करंट लेवल्स पे और करंट मार्केट कंडीशन PSO जो है वो भी बाइंग के लिए काफ़ी एक्टिव नज़र आ रहा है। और वंस अगेन सर्कुलर डेट से रिलेटेड जितने भी स्टॉक्स हैं में इन्वेस्ट करने का बेनिफिट ये होएगा कि अगर किसी वजह से मार्केट सेंटीमेंट की वजह से थोड़ी सी इनमें मज़ीद डिक्लाइन भी आई, शेयर्स बहुत ज़्यादा जल्दी रिकवर कर जाएंगे। Apart from oil and gas exploration sector, refinery sector भी व्यूअर्स अच्छा लगता है और आपने रिफाइनरी सेक्टर में भी फोकस करना है, ख़ासतौर पे P R L, N R L, T R L काफ़ी अच्छी न्यूज़ हैं, तो आप इन पे भी फोकस कर सकते हैं। तो ये कुछ सेक्टर्स और स्पेसिफिक स्टॉक्स आपके साथ शेयर जो कि आजकल की वोलेटाइल मार्केट्स में काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टर्स में फियर है कि कहीं शेयर प्राइसेस बहुत ज़्यादा गिर ना जाएँ और हम स्टक अप ना हो जाएं, तो ऐसे।
फ़ियर को ओवरकम करने के लिए आप अगर इन शेयर्स में इन्वेस्ट करते भी हैं तो अगर खुदा न खास्ता मार्केट यहाँ से मज़ीद भी नीचे चले गई तो ये शेयर जल्दी रिकवर करेंगे और आइंदा आने वाले पीरियड्स में आपको अच्छा गेन भी देंगे। वी डू होप कि आज की इस वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की है वो आपकी ओवरऑल trading एक्टिविटी में आपके लिए मददगार साबित होगी। Thank you very much for watching this video. Take care. अल्लाह हाफ़िज़।